अस्सलाम वालेकुम। MetaHash की पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया कि MetaHash fourth generation blockchain है, यानी ये कार्डानो पोल्का डॉट से भी एडवांस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप MetaHash से किस किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप कार्डानो वगैरह पे करते हैं तो कार्डानो के या तो आप टोकन होल्ड करके उसकी वैल्यू अप जाने से आप बेनिफिट अर्न करते हैं, या आप स्टेकिंग वगैरह कर सकते हैं। लेकिन MetaHash थोड़ा सा बावजूद इसके कि ये फोर्थ जनरेशन टेक्नोलॉजी है, बकौल इनके ये टेक्नोलॉजी जो है कार्डानो वगैरह यानी थर्ड जनरेशन ब्लॉकचेन से भी एडवांस टेक्नोलॉजी है। तो इसके बावजूद ये रेफरल अर्निंग भी शो करते हैं, ये forging की ऑप्शन भी देते हैं और कार्डानो की तरह ये स्टेकिंग पे प्रॉफिट भी देते हैं। MetaHash जो है स्टेकिंग पे 40% रेवेन्यू शेयर करता है पर एनम और ये डेली के डेली आपके अकाउंट में क्रेडिट होता है। पिछली वीडियो में तो मैंने आपको Metagate पे करना सिखाया था, लेकिन बहुत से यूज़र्स मेरे से डिमांड कर रहे थे, मेरे सब्सक्राइबर के मोबाइल पे क्या हम forging कर सकते हैं या नहीं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप MetaHash का कौन सा ऐसा एप्लीकेशन है जिसकी आप मोबाइल पे अगर उसको आप डाउनलोड करें तो आप मोबाइल पे भी इसको डेलीगेट कर सकते हैं, इससे अर्निंग कर सकते हैं 40% पर एनम। अच्छा, इस वक्त अगर आपको मेरी मोबाइल स्क्रीन नज़र आ रही है तो मैं Android के प्ले स्टोर पे हूँ। अगर आप उस पे हैं, एप्पल स्टोर में हैं, तो उस वहाँ पे आपने M H M H connect ये एप्लीकेशन लिखना है, MHConnect, और इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। तो ओपन आपने करना है इसको, और जैसे ही आप ओपन करेंगे तो टर्म्स ऑफ यूज़ आएगा, इसको रीड करके नीचे I accept पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दे रहा है। अगर तो आपने MetaHash का वॉलेट क्रिएट नहीं किया है तो आपने ऊपर वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है, लेकिन अगर आपने Metagate के ऊपर ऑलरेडी वॉलेट क्रिएट किया है, जो कि मैंने पिछली वीडियोस में आपको गाइड किया कि कैसे आप Metagate के ऊपर forging भी कर सकते हैं, अपने कॉइन्स को डेलीगेट भी कर सकते हैं, उसका बैकअप भी ले सकते हैं सारा। अगर तो आपने ऑलरेडी MetaHash coin का वॉलेट क्रिएट किया है तो आप नीचे यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपको दोनों ऑप्शंस को करना सिखाऊंगा। सबसे पहले क्रिएट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको वो गाइडलाइन दे रहा है कि आप पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है। वो कह रहा है कि आपने वर्ड जो है यानी ABC, उनमें से एक दो वर्ड कैपिटल रखना है, लोअर केस रखना है, फिर इसी तरह न्यूमेरिक एक दो वर्ड डालना है और साथ स्पेशल वर्ड। तो मैं यहाँ पे आर्जी तौर पे चूंकि मैंने वॉलेट क्रिएट करना है तो मैं सी कैपिटल, तो जो आप, ये एक्चुअली पासवर्ड आपके सिस्टम के लिए है। अच्छा, यहाँ पे ये आपका वॉलेट क्रिएट हो गया, ये ऊपर आपको एड्रेस नजर आ रहा है। एक तो जाहिर बात है एड्रेस तो आपको एक्सेस होगा। ये जो इंक्रिप्टेड क्यूआर कोड है ये आपका बैकअप है, इसको आपने यहाँ पे स्कैन प्रिंट शॉट लेके, और नीचे अगर आपने क्यूआर कोड नहीं रखना तो नीचे ये जो इन इंक्रिप्टेड की है इन दोनों को आपने यहाँ से सेव करना है।
और अनइनक्रिप्टेड, ये सारी आपने एक्चुअली बैकअप के तौर पे रखना है। तो इसका आपने कहीं ना कहीं बैकअप रखना है ताकि कल को अगर आपका मोबाइल डिवाइस ख़राब हो जाती है, गुम हो जाती है, तो आप इसी वॉलेट को आप नए मोबाइल, मोबाइल के अंदर इंपोर्ट कर लें ताकि आपके फंड्स भी सेव रहें। तो आपने जब बैकअप बनाना है तो बैकअप एक से ज़्यादा जगहों पे रखना है ताकि खुदा ना खास्ता अगर एक दो जगह को डैमेज होता है तो कहीं ना कहीं उसका बैकअप आपके पास लाजमी होना चाहिए। एक बात याद रखिएगा, अगर आपका बैकअप गया आपके सारे फंड जो हैं कोई भी रिस्टोर नहीं कर सकता। तो बड़ी केयरफुली आपने अपने वॉलेट का बैकअप रखना है। यहाँ पे कुछ भी नाम रखते हैं, टेस्टिंग टू या डब्ल्यू, कुछ भी, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए वॉलेट क्रिएट कर रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी मेटा कोइन का वॉलेट क्रिएट किया हुआ था, तो वो वॉलेट भी अब यहाँ पे दोबारा दोबारा जो है मैं इंपोर्ट करके आपको दिखाता हूँ। ज़रूरी नहीं कि आप मेटा गेट वाला इंपोर्ट कर सकते हैं, इसका अपना मेटा MH Connect का जो वॉलेट क्रिएट करेंगे वो भी इंपोर्ट कर सकते हैं। वॉलेट एक्चुअली सेम एक ही वॉलेट है, लेकिन मुख्तलिफ डिवाइसेस, मुख्तलिफ एप्लीकेशंस हैं, वहाँ पे आप एक ही वॉलेट इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया, यहाँ पे मैं लॉगिन कर सकता हूँ, अपनी लॉगिन पिन आपने कुछ भी रखनी है। अच्छा, ये आपको मोबाइल स्क्रीन में नज़र आ रहा है कि मेरा वॉलेट क्रिएट हो गया। जैसे ही वॉलेट क्रिएट हो गया है, अब मैं अगर इसकी ये तीन बार जो बनी है इसके ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे मैं वॉलेट इंपोर्ट भी कर सकता हूँ, यहाँ मैं वॉलेट एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ, और यहाँ पे क्रिएट वॉलेट की ऑप्शन भी है। अब क्रिएट वॉलेट का तो मैंने सारा गो थ्रू हो गया हूँ। अब फॉर एग्जांपल इंपोर्ट करना है मैंने वॉलेट, क्योंकि इस वॉलेट में तो आप देख रहे हैं ना जीरो बैलेंस है, हालांकि जो मेरा मेटा गेट में अकाउंट है जो मैंने पिछली वीडियोस में मैं, मैंने बनाया था उसमें बैलेंस है, तो मैंने सोचा कि उसको यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ ताकि आपकी भी प्रैक्टिस हो जाए। इस वक्त अगर आपको मेरी कंप्यूटर की स्क्रीन नज़र आ रही है लैपटॉप की, तो ये यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन है और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि टेस्टिंग नाम का मेरा वॉलेट है जिसमें बैलेंस आपको नज़र आ रहा है, आ, ये वाला बैलेंस, तो ये मैंने वहाँ पे इंपोर्ट करना है। मेटागेट को ओपन करने के बाद मेटा वॉलेट ये पड़ा हुआ है, आपने मेटा वॉलेट पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका वॉलेट होगा उसके यहाँ राइट साइड पे क्यूआर कोड है, आपने उस क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो किस्म के कोड हैं, एक सिक्योर क्यूआर है और एक ओपन क्यूआर है। आपने ओपन क्यूआर पे क्लिक करके यहाँ पे जो आपका मेटागेट का पासवर्ड आपने रखा होगा वो आपने पासवर्ड यहाँ पे देना है। ये आपका ओपन आ गया और मोबाइल स्क्रीन पे जहां पे इंपोर्ट की ऑप्शन है, इंपोर्ट पे क्लिक करें। यहाँ पे आपने पासवर्ड रखना है कि जो आप वॉलेट क्रिएट कर रहे हैं, और ये यहाँ पे आपको मोबाइल स्क्रीन में नजर आ रहा है स्कैन क्यूआर, इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और जहां पर भी आपने बैकअप रखा हुआ है, मेटागेट में नहीं रखा हुआ, वैसे किसी और जगह आपने बैकअप रखा हुआ है, तो आप इसको यहाँ पे स्कैन करेंगे। मैं अभी स्कैन करूंगा, ये देखें मेरा वो वॉलेट जो है स्कैन हो गया और यहाँ पे मैं वॉलेट का नाम रखूंगा मेटा Metagate, तो सेव पे क्लिक करूँगा तो ये वाला मेरा वॉलेट भी मेरे MHConnect जो Mobile Wallet है उसमें इंपोर्ट हो जाएगा। लॉगिन पिन भी इसकी मेरा ख्याल है ऑलरेडी मैंने सेट की हुई है वही। ये देखें आपको यहाँ पे मेरा बैलेंस नज़र आ रहा है Metagate का। तो इस तरह आप MHC के ऊपर आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डेलीगेट, अच्छा यहाँ पे आपको ये बता दूँ, सेंड के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप फंड्स जो हैं MHC coins जो हैं ये दूसरों को फॉरवर्ड कर सकते हैं। इसी तरह अगर आपने MHC coins जो हैं क्यू कॉइन में बाय की हैं तो आपने रिसीव के ऊपर क्लिक करना है इस बटन के ऊपर, और यहाँ से आपने उस वॉलेट का एड्रेस लेना है जिस वॉलेट में आप फंड्स मंगवाना चाहते हैं। तो क्यू कॉइन से वहाँ से आप इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता तो पीछे मैंने जो वीडियो है उसमें को कॉइन से MHC coins को बाय करके Metagate पे ट्रांसफ़र किए थे, आपने वो वीडियो लाजमी देखनी है। बल्कि मैं तो आपको कहूँगा MetaHash के ऊपर जितनी मैंने पिछली वीडियोस देखी हैं उनका सबका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपने वो सारी वीडियोस देखनी है, ठीक है। अब इस हवाले से इसी तरह आप, मैं बैक आता हूँ इस पर, तो आप डेलीगेट भी कर सकते हैं अगर आपके पास फंड्स हैं तो। यहाँ पे जैसे ये मेरे पास फंड्स हैं, चूँकि ये सारे फंड्स ऑलरेडी मैंने डेलीगेट किए हुए हैं, Metagate जो लैपटॉप मेरा एप्लीकेशन था वहाँ पे मैंने डेलीगेट किए हुए थे। तो इसी तरह अगर आपने डेलीगेट नहीं किए, आपके पास लैपटॉप कंप्यूटर नहीं है, तो आप मोबाइल पे MHConnect application install करके अपना वॉलेट क्रिएट करके या इंपोर्ट करके अगर आपने ऑलरेडी किया है तो यहाँ पे आप डेलीगेट पे क्लिक करेंगे तो आप अपने फंड्स जो हैं वो डेलीगेट करेंगे, और अगर डेलीगेट करेंगे तो उस पर आपको 40% पर एनम ये MetaHash हैश वाले आपको पे करेंगे। ये बहुत बड़ा इंसेंटिव है, क्योंकि अगर आप कार्डानो पे करते हैं, पिछली वीडियो में मैंने बताया था, उसमें आपको मेरा ख्याल है छः सात परसेंट पर एनम पे करते हैं। तो अभी ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, इस प्रोग्राम को अच्छी तरह अंडरस्टैंड करें। इसको आपने मेरी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं लेना, ये पेड प्रोजेक्ट है। अगर आपने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है विद ड्यू डिलिजेंस और प्रॉपर रिसर्च के बाद आपने इन्वेस्टमेंट करनी है, ठीक है। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।